हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अपने इस वीडियो में पढ़ेंगे Taenia solium की External Morphology के बारे में। Taenia solium जो है वो किंगडम एनिमलिया यानी एनिमल किंगडम का एक एनिमल होता है और ये फाइलम प्लेटेहेलमिन्थिस की सिस्टोडा क्लास का एनिमल होता है। प्लेटेहेलमिन्थिस क्लास की जब हम फाइलम की जब हम बात करते हैं तो प्लेटेहेलमिन्थिस में सारे एनिमल्स जो हैं वो फ्लैट होते हैं और ये सब के सब जो है वो परजीवी होते हैं, ज़्यादातर परजीवी होते हैं, कुछ जो है वो फ्री लिविंग होते हैं। इसकी क्लास होती है सेस्टोडा। सेस्टोडा के जो एनिमल्स होते हैं ये पतले होते हैं, सेगमेंटेड होते हैं और रिबन के जैसे होते हैं और इनकी जो टेगुमेंट होती है उसके ऊपर माइक्रोविलाई प्रेजेंट होती है। इसमें स्कॉलेक्स या सिर पर हुक होते हैं या सकर्स प्रेजेंट होते हैं। और दूसरी एक इंपॉर्टेंट चीज़ इसके अंदर और होती है, वो होती है कि इसके जो, जो लार्वा होता है उसमें भी इसमें हुक प्रेजेंट होते हैं। इसका ऑर्डर होता है <clears throat> सॉरी इसका ऑर्डर होता है साइक्लोफिलिडिया या टीनोआइडिया, राइट। अब इसमें जो स्कॉलेक्स होता है उस स्कॉलेक्स में चार बड़े चूषक होते हैं या सकर्स होते हैं और हुक्स प्रेजेंट होते हैं, राइट। इसकी फैमिली होती है टीनिएडी और जीनस होता है टीनिया और स्पीशीज होती है सोलियम। और जो ये Taenia solium है ये मनुष्य की आंतों के अंदर रहता है और ये मनुष्य का फीताकृमि होता है, राइट। और ये जो है मनुष्य का एक परजीवी होता है और इसका जो ये दो होस्ट में अपनी लाइफ साइकिल को पूरा करता है और इसका कॉमन नेम होता है tape worm. External morphology, right. अब अब इससे पहले हम थोड़ा सा इसके आवास के बारे में पढ़ लें, स्वभाव और आवास के बारे में, यानी हैबिटेट और हैबिटेट के बारे में पढ़ लें। ये जो Taenia solium होता है ये अपना जीवन जो है वो दो, दो होस्ट में पूरा करता है, यानी कि ये डाइजेनेटिक होता है। इसका जो एडल्ट होता है वो इसका जो मेन होस्ट होता है, प्राइमरी होस्ट होता है, वो होता है इसका ह्यूमन बीइंग की छोटी आंत में रहता है। और यहाँ पे ये अपने स्कॉलेक्स के द्वारा जो इंटेस्टाइन होती है उसकी म्यूकोसा से चिपका रहता है और इसके मुख में और पाचन गुहिका नहीं पाई जाती है और ये एब्जॉर्प्शन जो है वो अपनी बॉडी से कर लेता है। इसकी जो लार्वा अवस्थाएं होती है वो सेकेंडरी होस्ट के अंदर रहती है, इंटरमीडिएट होस्ट में रहती है और वो रहती है उसकी पिग में। और पिग के जो टिश्यूज़ होते हैं वहाँ पे ये प्रेजेंट होता है, लेकिन कभी-कभी ये डॉग या शेप में भी देखा जाता है। अब Taenia solium जो है वो विश्व के उन सभी भागों में पाया जाता है जहाँ पर पिग को पाला जाता है और उसका मांस जो है वो खाया जाता है और इसीलिए इसका जो, उसको हम कॉमन टर्म कहते हैं तो पोर्क tape worm. ये विश्वव्यापी होता है।
अब हम बात करते हैं External Morphology की। Taenia solium की जो बॉडी होती है ये आ, लंबी होती है, एक रिबन लाइक फीते के आकार की होती है। इस ये हमेशा क्रीमिश कलर का होता है, आ, लाइट कलर का जो होता है, आ, क्रीमिश कलर या वाइट कलर का होता है, ग्रे कलर का भी होता है। इसका शरीर जो है रिबन या फीते के जैसा होता है, लंबा और चपटा होता है। इसकी लंबाई लगभग एक से तीन मीटर, दो तीन मीटर तक लंबा ये हो सकता है और कभी-कभी ये पाँच मीटर लंबा तक होता है। इसकी डोर्सल और वेंट्रल दोनों सतहें जो है वो चपटी होती है, यानी ये डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड होते हैं। और बाहर से देखने पर हम पहचान सकते हैं कि ये इसकी डोर्सल साइड है और ये इसकी वेंट्रल साइड होती है। आ, इसकी बॉडी जो होती है ये ओपेक वाइट कलर की होती है और इसकी बॉडी में सेगमेंटेशन प्रेजेंट होता है, खंड पाए जाते हैं, राइट। जो इसके खंड होते हैं उन्हें हम कहते हैं स्ट्रोबेला। इसकी बॉडी के तीन पार्ट होते हैं, एक स्कॉलेक्स, एक नेक और एक स्ट्रोबेला, और जिसे हम बॉडी सेगमेंट भी कहते हैं। हालांकि ये ट्रू सेगमेंटेशन नहीं होता है, ये सूडो मेटामरिज्म कहलाता है, सूडो सेगमेंटेशन कहलाता है। इसलिए फीताकृमि में विखंडन शब्द का प्रयोग हम सिर्फ अपने समझने के लिए करते हैं, हालांकि इसके अंदर ट्रू मेटामरिज्म नहीं पाया जाता है। अब इसके जो तीन पार्ट होते हैं, स्कॉलेक्स, नेक और स्ट्रोबेला, इनके बारे में हम एक एक करके पढ़ लेते हैं। सबसे हम पहले पढ़ते हैं स्कॉलेक्स, राइट। ये इसका कहलाता है स्कॉलेक्स। शरीर के आगे के सिरे पर जो प्रेजेंट होता है उसे हम कहते हैं स्कोलेक्स, जो नोब लाइक स्ट्रक्चर होती है। इसे हम हेड नहीं कहते हैं। हम पहले कभी इसे हेड का नाम कहते थे, क्योंकि हेड इसलिए नहीं कहते हैं कि यहाँ पे कोई फूड परसेप्शन के लिए या माउथ जैसा कोई स्ट्रक्चर नहीं होता है कि जिससे ये फूड को पकड़ करके रख सकता है, यानी there is no mouth, कोई ओपनिंग नहीं होती है। ये एक नोब लाइक स्ट्रक्चर होता है और ये बायलेटरल सिमेट्री को बताता है। ये एक बाहर से देखने पर एक स्क्वायर सा स्ट्रक्चर जो है ये दिखाई देता है और ये जो स्ट्रक्चर जो दिखाई देता है, चोटी जो इसकी दिखाई देती है, इसके ऊपर की तरफ का जो पार्ट होता है उसे हम कहते हैं रोस्टेलम। क्या बोलते हैं? सॉरी, राइट, रोस्टेलम कहते हैं। रोस्टेलम जो है वो थोड़ा सा बाहर की तरफ निकला हुआ भी होता है और इस रोस्टेलम के ऊपर 22 से 32 तक कर्व्ड हुक प्रेजेंट होते हैं। ये जो हुक होते हैं ये आ, इसके बेस पर दो लाइन में रहते हैं, आधे आगे और आधी तरफ पीछे की तरफ। जो आगे की पंक्ति के हुक होते हैं वो हमेशा बड़े होते हैं और जो पीछे वाली जो लाइन होती है वो हमेशा छोटी होती है।
अंदर की पंक्ति के जो हुक होते हैं, जो इनर लाइनिंग में जो हुक लगे रहते हैं, वो बाहर की पंक्ति के ऑल्टरनेट पाए जाते हैं। और इसका जो हुक का स्ट्रक्चर होता है, सॉरी इसको हम एलोबरेट करके देख लें, इसका जो हुक होता है सी और डी डायग्राम जो है वो इसके हुक है। इसका जो हुक होते हैं उसके ऊपर एक जो पार्ट फैला जाता है वो कहलाता है बेस, राइट, वो कहलाता है बेस, जो आधार होता है। चोटी की तरफ एक हैंडल पाया जाता है और एक इसमें पाई जाती है ब्लेड जो बाहर की ओर होती है। स्कॉलेक्स का सबसे चौड़ा भाग पर जो है वो चार अर्ध गोलाकार और मस्कुलर सकर्स प्रेजेंट होते हैं, one two three and four. ये जो शकर्स होते हैं ये इसके जो इसका जो चो, चोकोर होता है ये चारों कोनों पर स्थित होते हैं और इनमें भी हुक नहीं पाए जाते हैं, इसमें सिर्फ ये सकर्स होते हैं, ये चूषक होते हैं। इन हुक और सकर्स की सहायता से स्कॉलेक्स जो है वो अपने होस्ट की राइट अपने जो होस्ट है उसके होस्ट की जो इंटेस्टाइन की वॉल है, जो म्यूकोसल वॉल है, उसके ऊपर जुड़ा हुआ रहता है और इससे ये वहाँ पे चिपका हुआ रहता है और मूव नहीं कर सकता है। ये भोजन को पहचानने और पकड़ने या भोजन ग्रहण करने का कोई काम नहीं करता, इसलिए हम इसे हेड नहीं कहते हैं। तो इस तरह से जो इसका इंटीरियर पार्ट, जो फर्स्ट पार्ट होता है वो कहलाता है स्कॉलेक्स। स्कॉलेक्स के ऊपर की तरफ जो निकला हुआ भाग होता है उसे हम बोलते हैं रोस्टेलम। इस रोस्टेलम पर हुक्स पाए जाते हैं। जो हुक्स हैं वो ऑल्टरनेट होते हैं आ, अंदर की पंक्ति लाइन में और बाहर की लाइन में, ये दोनों हमेशा ऑल्टरनेट पाए जाते हैं। और हुक्स में तीन पार्ट होते हैं, एक बेस होता है, एक हैंडल होता है और एक ब्लेड होती है। अब ये अगर हम डिटेल में इसका हम पहले भी पढ़ चुके हैं, फिर से हम पढ़ें, जिसमें जो लॉन्ग और शॉर्ट हुक्स जो होते हैं वो ऑल्टरनेट होते हैं और हर हुक में तीन पार्ट होते हैं, एक बेस होता है, एक हैंडल होता है और एक कॉनिकल ब्लेड पाई जाती है। दूसरा इसका जो हिस्सा होता है वो कहलाता है नेक, ग्रीवा जिसे हम कहते हैं। स्कॉलेक्स के पीछे एक स्पष्ट छोटा सकरा अनसेगमेंटेड पार्ट होता है, इस पार्ट को हम कहते हैं ग्रीवा। ग्रीवा को हम बडिंग जोन भी कहते हैं, growth zone, area of proliferation या एरिया ऑफ सेगमेंटेशन भी कहते हैं। यहाँ ही पर बडिंग के द्वारा नए प्रोग्लोटिड्स का निर्माण होता है। Growth zone, area of proliferation, budding zone भी कहते हैं। और इसी से क्या होता है, अगले जो जोन है वो डेवलप होता है। लास्ट पार्ट होता है इसका स्ट्रोबिला।
राइट, स्ट्रोबिला। ये शरीर का लंबा और मेन पार्ट होता है। इसमें 800 से लेके 1000 तक प्रोग्लोटिड्स इसमें पाए जाते हैं और ये एक लाइन में चेन के जैसे लगे हुए रहते हैं और इसीलिए इसे हमने कहा सोलियम। सोलियम जाति का नाम जो है वो सीरियाई शब्द सुशेल से लिया जाता है। सुशेल का मतलब होता है जंजीर, राइट। और ये जंजीर जैसा दिखाई देता है, एक के बाद एक के बाद इसके जो प्रोग्लोटिड्स है वो लगे रहते हैं, इसलिए हमने इसे नाम दिया सोलियम। प्रत्येक जो प्रोग्लोटिड होता है वो शरीर की एक इकाई होती है और उसके अंदर पूरा रिप्रोडक्टिव ऑर्गन का एक सेट जो है वो प्रेजेंट होता है, ठीक है। इस प्रकार इसमें प्रोग्लोटिजाइ, इसे हम कहते हैं प्रोग्लोटाइजेशन कहते हैं। देह के जो खंड होते हैं, प्रोग्लोटिड जो होते हैं, वो ग्रीवा से बडिंग होकर पीछे की ओर बढ़ते जाते हैं। इस कारण से इसके आगे के जो देह खंड होते हैं वो सबके सब नए होते हैं और पीछे के जो खंड पाए जाते हैं वो इसके मैच्योर खंड होते हैं, ग्रेविड कहते हैं जिन्हें हम, और वो पीछे की तरफ खिसकते जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो खंड होते हैं वो होते हैं इमेच्योर, फिर आते हैं मैच्योर और लास्ट में होते हैं इसके ग्रेविड सेगमेंट्स। अब एक एक करके हम इनके बारे में भी पढ़ लेते हैं। तो जो पहले वाले जो खंड होते हैं उन्हें हम कहते हैं इमैच्योर सेगमेंट्स, जो कि गर्दन से नेक से ग्रीवा जो है उसके जस्ट पीछे की तरफ होते हैं। ये नए बने हुए होते हैं, इसलिए अभी तक इनमें रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स का डेवलपमेंट नहीं होता है। ये ज़्यादा चौड़े होते हैं एज़ कंपेयर टू लॉन्ग और ये सब के सब इमेच्योर कहलाते हैं और इनकी संख्या जो है वो लगभग 200 होती है और ये नेक ग्रीवा जो रीजन है उसके जस्ट पीछे की तरफ लगे रहते हैं और ये आयताकार होते हैं। इनके पीछे की तरफ जो सेगमेंट्स होते हैं उन्हें हम कहते हैं मैच्योर सेगमेंट्स। इनकी लग, लग, संख्या जो है वो लगभग साढ़े चार सौ होती है और ये सेंटर का पार्ट बनाते हैं। ये देखखंड बड़े होते हैं और स्क्वायर शेप में होते हैं। इसमें भी क्या होता है कि जो आगे के जो 100 से 150 प्रोग्लोटिड्स होते हैं उसमें सिर्फ मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स डेवलप होते हैं, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स डेवलप नहीं हुए होते हैं। इसके बाद के जो ढाई सौ सेगमेंट्स होते हैं, 250 सेगमेंट्स होते हैं, वो हर्मेफ्रोडाइट हो जाते हैं। That means कि जो पीछे के 250 सेगमेंट्स हैं उसमें फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी डेवलप हो जाता है। तो यहाँ पर पहले मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम डेवलप होता है और उसके बाद फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम डेवलप होता है। हर जो प्रोग्लोटिड है, मैच्योर प्रोग्लोटिड है, उसकी साइड लेटरल साइड के अंदर एक छोटा सा उभार पाया जाता है जिसे हम कहते हैं जेनेट, जेनाइटल पेपिलिया या जननिक पेपिला कहते हैं। इसके सिरे पर जो कॉमन जेनाइटल पोर पाया जाता है, ये छिद्र जो है इसके बाद वाला जो सेगमेंट होता है इसमें ऑल्टरनेट पाया जाता है। मतलब फर्स्ट सेगमेंट में अगर राइट साइड है तो नेक्स्ट सेगमेंट में लेफ्ट हैंड साइड पर पाया जाता है। और निषेचन जो है इनमें स्वनिषेचन भी हो जाता है, ठीक है, और ये परनिषेचन भी करते हैं, दोनों होते हैं। मतलब ये दूसरे परिपक्व जो दूसरा मैच्योर सेगमेंट से अगर फर्टिलाइजेशन हो रहा है तो क्रॉस फर्टिलाइजेशन होता है, और अपने ही सेगमेंट में होता है तो सेल्फ फर्टिलाइजेशन होता है। थर्ड सेगमेंट जो थर्ड टाइप के होते हैं उसे हम कहते हैं ग्रेविड या मैच्योर सेगमेंट कहते हैं। और जो ग्रेविड सेगमेंट्स होते हैं ये लास्ट में बॉडी का जो रिबन है उसके लास्ट में पाए जाते हैं और 150 टू 3 350 तक प्रोग्लोटिड्स होते हैं। और ये पूरी तरह से ग्रेविड होते हैं, ग्रेविड यानी अंडे से भरपूर होते हैं। ये चौड़ाई की अपेक्षा लंबाई में अधिक होते हैं और इसके अंदर सिर्फ निषेचित अंडे भरे रहते हैं और इसमें सारे जो दूसरे ऑर्गन्स होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, वो डीजनरेट हो जाते हैं और सिर्फ और सिर्फ यूट्रस जो है, जो एग्स, फर्टिलाइज्ड एग से भरा हुआ यूट्रस जो है वो प्रेजेंट होता है। इसके अलावा इसके अंदर कोई दूसरा ऑर्गन नहीं पाया जाता है। अब यहाँ पे सॉरी यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है, तो जो ग्रेविड प्रोग्लोटिड्स होते हैं वो पीछे से छोटे-छोटे ग्रुप में 5 से 7 से लेकर के पीछे की तरफ से समूह से स्ट्रॉबेला के पीछे से के सिरे से टूट करके अलग होते जाते हैं और होस्ट की जो स्टूल होता है उसके साथ बाहर निकलते रहते हैं। ये जो देहखंड होते हैं इसे, इस जो ये टूटने की जो प्रक्रिया होती है, त्यागने की जो प्रक्रिया होती है, इसे हम बोलते हैं प्रमोचन या एपोलाइसिस बोलते हैं। ये जो एपोलाइसिस होता है इसके दो फायदे होते हैं, राइट। दो क्या सिग्निफिकेंस जो होती है इसके दो होती है। क्या होती है, एक तो इसके द्वारा जो ग्रेविड सेगमेंट्स हैं वो बाहर निकल जाते हैं और जिससे जो सेकेंडरी होस्ट है उसके द्वारा ये खा लिए जाते हैं या ग्रहण कर लिए जाते हैं। दूसरा होता है कि इनके टूट जाने से इनकी जो कंट, जो क्योंकि ये पूरे सेगमेंट्स जो है वो पूरे टाइम बनते रहते हैं, तो नए सेगमेंट्स जो बनते रहते हैं उससे इनकी लंबाई जो है और जो स्ट्रॉबेला की जो लेंथ है वो मेंटेन रहती है। तो इस तरह से इसमें जो प्रोसेस पाया जाता है, क्या कहते हैं उसे हम एपोलाइसिस या प्रमोचन कहते हैं। इस तरह से इसकी जो External Morphology है उसमें तीन पार्ट होते हैं, एक स्कॉलेक्स होता है, एक नेक होता है और एक स्ट्रोबेला होते हैं। स्ट्रोबेला तीन टाइप के होते हैं, immature, mature and gravid segments. और इसके अंदर एक प्रोसेस पाया जाता है जिसे हम कहते हैं एपोलाइसिस या प्रमोचन। आज के लिए इतना ही होता है, कल हम पढ़ेंगे इसकी बॉडी वॉल और आगे के स्ट्रक्चर्स के बारे में। Thank you.